आज हम पढ़ेंगे pool fire, jet fire and flash fire क्या होता है, आइए देखते हैं। Pool fire. A pool fire occurs when a flammable liquid leaks from a vessel or a pipeline to form a fluid reservoir which then ignites. Pool fire जब flammable liquid किसी स्टोरेज में से या वेसल में से या और पाइपलाइन में से लीक होकर किसी एक जगह पर स्टोर हो जाता है और फ्लूइड रिजर्वायर बना लेता है और उसमें आग लग जाती है, इसी को pool fire कहा जाता है। A pool fire is a type of diffusion flame where a layer of volatile liquid fuel is evaporating and burning. The fuel layer can be either on horizontal solid substrate or floating on a higher density liquid, usually water. Pool fire जैसी किसी चीज़ में से ब्रेक होकर स्टोर होती है तो वो लगातार जलने के साथ साथ इवोपरेट होते जाती है। यह फ्यूल लेवर, यह फ्यूल के लेयर किसी सॉलिड सबस्ट्रेट के ऊपर हॉरिजॉन्टल रूप से प्रेजेंट हो सकती है या फिर किसी हायर डेंसिटी लिक्विड के ऊपर फ्लोट कर सकती है। जैसे आपने देखा होगा वाटर के ऊपर जब बहुत सारे अमाउंट में फ्यूल स्टोर हो जाता है और बर्निंग होता है, वह एक तरह का pool fire होता है। आप एग्जांपल देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर pool fire का, कैसे स्टोरेज होकर फ्यूल एक जगह पर स्टोर होकर फ्यूल रिजर्वायर बन चुका है और उसमें आग लग चुकी है, यह pool fire कहलाती है। अब देखते हैं jet fire क्या होता है। Jet fire can happen in the rupture of a pressurised vessel and or a gas line. Jet fire जब किसी pressurised वेसल और गैस लाइन में लीकेज हो जाता है और उसमें से निकलने वाले फ्लूइड में से या गैस में जब Fire हो लग जाती है तो उसे jet fire कहते हैं। Jet fires are expelled from an orifice. Example, leak in pipe or vessel under pressure of 2 bar or greater. Jet fire किसी पाइप या वेसल के जब ऑरिफेस पर लीक होता है, उसके आसपास की जो सरफेस होती है उस पर लीक होता है और उसमें से फ्लूइड निकलता है और उसमें अगर Fire लग जाती है तो उसे jet fire कहते हैं। वेसल या फिर पाइपलाइन का जब प्रेशर 2 बार और इससे ज़्यादा रहता है तभी वह लीक होने के उसके चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं।
आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर एग्जांपल ऑफ jet fire. एक कैसे पाइपलाइन में से फ्लूइड का जब लीकेज हुआ, बहुत तेज़ी से वह बहुत आगे तक गया और उसकी आग वहाँ तक चलती गई। इसी टाइप की Fire को jet fire कहा जाता है। अब देखते हैं Flash Fire क्या होता है। A flash fire is a sudden intense fire caused by ignition of a mixture of air and cloud of flammable vapours such as a solid or liquid or a flammable gas. Flash fire एक अचानक और बहुत तीव्र, बहुत इंटेंस टाइप के तरह होने वाली Fire है। यह मिक्सचर हो एयर एंड क्लाउड का, जिसे flammable वेपर्स या सॉलिड, लिक्विड या फिर गैस भी हो सकती है। उनके मिक्सचर से जब क्लाउड बन जाते हैं और उन्हें अगर इग्निशन सोर्स मिल जाता है तो एकदम अचानक से लगने वाली आग Flash Fire कहलाती है। एग्जाम्पल तौर के तौर पर हम देखें तो जो कोल माइनिंग होती है, वह कोल का डस्ट जब एयर में उड़ता है तो वह एयर के साथ मीन्स ऑक्सीजन के साथ एक क्लाउड बना लेता है। अगर वह उसे कुछ इग्निशन सोर्स मिलता है तो वह एकदम सडनली Fire का रूप ले लेता है। उस टाइप की Fire को Flash Fire कहा जाता है। It is characterized by high temperature, short duration and rapidly moving flame front. यह Flash Fire बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर की होती है, यानी इसका जो तापमान है वह बहुत ज़्यादा होता है। शॉर्ट ड्यूरेशन की होती है, मतलब बहुत कम समय के लिए। जब तक एयर में अगर वह flammable पार्टिकल्स क्लाउड रहेगा जब तक इसका टाइमिंग रहेगा and rapidly moving flame front, अगर ये लगती है तो इसकी जो फ्लेम है वह बहुत जल्दी फैलती जाती है। When premixed flammable mixtures are confined to smaller scale, flash fire may become more violent and uneven, escalate to an explosion. मतलब जब प्रीमिक्स्ड मतलब एयर और जो क्लाउड का flammable मिक्सचर रहता है वह एक कन्फाइंड स्पेस, बहुत छोटी जगह पर Flash Fire लगी हो तो ये बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकती है। और अगर ये कन्फाइंड स्पेस पे लगी हो तो यह एक्सप्लोजन भी हो सकती है, मतलब इसमें धमाका भी हो सकता है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर एग्जांपल ऑफ Flash Fire. एक कहीं से गुबार आया, एक क्लाउड आया और उसे इग्निशन सोर्स मिलने के कारण वह सडनली Fire में कन्वर्ट हो गया। यह Fire बहुत रैपिडली होती है और बहुत कम समय के लिए होती है, लेकिन अगर यह कन्फाइंड स्पेस के अंदर हो तो यह बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आप वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब करें।